जे एशू परमेशर के नाम से में आपका स्वागत करते इस दिन, आज हम पढ़ेंगे प्रवक्ता ग्रांता दिया 41 परसंगे 14 और 15 मनुष्य अपने शरीर के लिए जोक मनाते, पाप्यों का अप्यस सदा बना रहेगा, अपने नाम की रक्षा करो तूकि वह सोने के हजारों कोशों की अपेक्षा अधिक समय तक बना रहेगा मेरे भाई उर वेनो, आज का वचन केता है कि नाम, ये शरील तो मिटी है, मिटी में मिल जाेगा, लेकिन जो नाम है, वो अनंतकाल तक चलते रहता er, क्योकि एक मनूशय जो करता है, उसके नाम से पेछाना जाता है मेरे भाई और वेनों क्या हम ने वो नाम जो हम से जुड़ा हुआ है बाइबल के ताहे के परमेश्वर ने वो नाम हमें दिया है जो हर नामों से उचा बिमारी एक नाम है दुख के पास एक नाम है, तकलीफ के पास एक नाम है, परिशानी के पास एक नाम है हर एक चिंता जो हम करते उसके पास एक नाम है और हमारे पास एक नाम दिया गया है जो हर नामों से उचा है वो नाम है ये शुना और वो नाम से हम जुड़े हुए है ये शरील मिट जाएगा लेकिन जो हम जुड़े हुए उस नाम से वो हमें अनतकाल तक लेकर स्वर्ग जाएगा तो मेरे भाईर बेनों क्या हमने उस नाम का सही इस्तमाल कि क्या हम बहुत जगा जाते हैं तो एक चीज में बना गया है लोगों के मन में एक चीज धल गया है कि क्रिस्तान है तो वो शराब पीता रहेगा अगर हो कृस्तान का बच्चा है तो शराब पिएगा सिगरेट पिएगा ये पिएगा वो पिएगा वो नाम के साथ वो चीज जुड़ चुका है आज के लोगों में तो मेरे भाई और मिनों क्या हम उस प्रकार कारिय करते हैं और उस नाम को मिटाते हैं क्या हम उस नाम को बनाने के लिए कुछ करें क्योंकि जिस दिन हम इस शरील को दफन करते हैं उसी दिन उस आदमी का नाम मिठ जाता है हम कहते हैं कि उस बॉड़ी को ले किया हो बॉड़ी कितना बज़े आएगा ये कितना बज़े आए नाम लेकर कोई बुलाता नहीं ये बॉडी बन जाता है तो मेरे भाई उर्विनों क्या हम कुछ काम करते है इस दिन्जिगी में कि वो नाम हमेशा याद रखा जाएगा या हमारे नाम के ऊपर लोग धबा डालते हैं लोग गलत गलत चीजे कहते हैं क्या हमारे नाम का निंदा करते हैं क्या हम उस प्रकार का जीवन जीए रहे इस समय में अपने आखों को बंद रख कर अपना पूरा ध्यान परमेश्वर क्यों लगाएंगे ये पिदा परमेश्वर इस दिन के लिए धनिवाद देते हैं जो सब नामों से उच्छा है ये शुनाब और उस नाम से हम जुड़े हुए है तो परमेश्वर क्या हमारे कारिय दवारा हमने कभी भी उस नाम को निंदा किया कभी भी उस नाम को नीचा दिखाए क्या परमेश्वर हम इतने स्वार्ति हो चुके कि हम अपने संसारिक जीवन में इतने मगन हो चुके कि उस नाम को हम भूल चुके कि हमसे वो नाम जुड़ा हुआ है और परमेश्वर हर बार हम ऐसा काम करते कि लोग हमारे नाम का निंदा करते लोग हमारे बारे में उल्टा कहते और जब लोग हमारे निंदा करते परमेशुर जो नाम हमसे जुड़ा हुआ है उस नाम का भी निंदा होता है वो नाम है येशुव तो परमेशुर इस सब चीजों के लिए समय माफी मांगते हर एक चीजों आपके हातों में देते समय हम प्रातना करते है परमेश और जिस प्रकार है ये शुई तुने अपने पिता का नाम रखनी के लिए हर एक चीज किया तु कहता है कि तेरा पिता भी काम कर रहा है तो तुझे भी काम करना है तुने हर एक चीज उस नाम के लिए कि उस पिता के लिए उसी प्रकार वो रिदे हमें दे कि हम जो भी चीज़ करे उस नाम की ले करे जो नाम तेरा है पुरे दिल से पुरे प्रेम से करे और यही प्राधना इस सुबे वे येश्व वसी के नाम से हम मांगते और कबूल करते हैं आमेन येश्व